हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे बच्चों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे S.E.E.R.T. के द्वारा शुरू किये गए Reading Campaign के तहट Maths की Worksheet No. 16 जो की 4 फरवरी 2022 की Worksheet है और ये Worksheet है Class 5 के लिए और इसका Theme है बच्चो, Mathematical Game तो आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी Teacher का नाम लिखेंगे चले इस Worksheet को हम शुरू करते हैं चिठिया और डाग पत्र यानि की Letterbox नमस्ते बच्चों, आशा है आप सब स्वस्थ होंगे आज हम एक नया खेल खेलेंगे आपको नीचे बहुत सारी चिठिया दी गई है आपको इन्हें दिये गए डाग पत्रों यानि की Letterbox में डालना होगा एक डाग पात्र में केवल दो चिठिया ही जा सकती है जैसे यहाँ पे एक है, दूसरा यहाँ पे है तो हर एक बाक्स में आप सिर्फ और सिफ दो चिठिया ही डालेंगे ठीक है? हर डाग पात्र का अपना एक नंबर है उस डाग पात्र में वही चिठिया जा सकती है जिन्हें जोडने पर उस डाग पात्र पर नंबर जो लिखा है वो आपको मिल जाएगा जैसे मानलो आपनी दो चिठिली एक पर है नंबर 400 और दूसरे पर है 495 और इन दोनों को अगर हम जोडते हैं तो नंबर बन जाएगा 895 और 895 इस लेटर बॉक्स पर नंबर है तो यानि ये दोनों चिठिया हम इसमें डालेंगे ठीक है? तो आप भी नीचे दी गए चिठियों की संख्या देखकर उन्हें सही डाग पात्र में डालिए तो यहाँ पर देखो हमें चिठियां दे रखी है कुछ और हमें देखना है कि कौन सा नंबर किस चिठिय में जा सकता है जैसे मानलो अगर हम 750 नंबर है पहले तो 750 के लिए हम कौन से दो नंबर को ले सकते हैं अगर हम 400 लेंगे तो हमें 350 और लेना पड़ेगा पर 350 तो यहाँ पर है नहीं तो हम इसका मतलब यहाँ पर इसको नहीं डाल सकते हैं ठीक है? अगर हम लेते हैं मानलो 500 तो हमें किस चीज की जरूरत पड़ेगी 250 की जरूरत पड़ेगी क्या 250 यहाँ पे है तो हम देखेंगे नमबस में 250 भी नहीं है लेकिन अगर हम 450 लेते हैं और 300 लेते हैं तो यह दोनों मिलाके 750 बन जाएंगी तो यानि B वाले जो letter box है उसमें पहली चिठी तो जाएगी 450 वाली और दूसरी चिठी जाएगी 300 वाली ठीक है और यह दोनों ही अंक आप यहाँ पे लिख सकते हैं यहाँ पे लिखेंगे आप 450 और यहाँ पे आप लिख देंगे नीचे 300 ठीक है और इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि कौन सी चिठी यहाँ पे आनी चाहिए अब 550 के लिए क्या हमारे पास 25 संख्या है कोई तो आप यहाँ देखेंगे एक संख्या है जो की हमें दे रखी है 325 तो आप पहली चिठी तो 325 ले लेंगे इसके अलावा जो दूसरी चिठी है आप वो ले लेंगे 200 वाली क्योंकि इन दोनों को जोडने पे आपको नमबर मिल जाएगा 525 तो ये दोनों चिठी या जाएंगे किसमें letter box C में अब अगर हम D की बात करें तो यहाँ पे नमबर है 700 तो एक तो हम डाल देंगे 400 और दूसरी हम डाल सकते हैं 300 तो ये दोनों चिठी या किसमें जाएंगी letter box D में अब E की बात करें तो यहाँ पे 930 है यानि हमें एक ऐसी संख्या लेनी है जिसमें कोई नमबर 130 या 230 ऐसा कोई नमबर दे रखा हो तो देखो यहाँ पे है 230 ये है 230 और इसके अलावा 700 तो ये दोनों letters मिलके चले जाएंगे letter box E में अगर हम F की बात करें तो यहाँ पे नमबर है 320 तो एक हम डाल देंगे 120 वाला और दूसरा हम डाल देंगे 200 वाला और ये दोनो letters मिलके चले जाएंगे letter box F में ठीक है अब अगर हम G की बात करें तो यहाँ पे number है 660 तो 1 हम डाल देंगे 160 और दूसरा हम डाल देंगे कहीं आपको 500 निजर आ रहा है ये रहा तो ये दोनों चुठियां मिलके चले जाएंगे letter box G में और अब अगर हम बात करें H की तो यहाँ पे संख्या दे रखी है हमें 250 तो 250 के लिए हम क्या कर सकते हैं कहीं पे अगर आपको 150 ऐसा कुछ number दिख रहा है तो हम वो डाल सकते हैं या फिर हम ये भी कर सकते हैं कि हम 130 और 120 इन दोनों ही letters को यहाँ पे हम डाल सकते हैं और ये दोनों letters आजाएंगे letter box H में ठीक हैं अब आगे देखते हैं आगे आपके parents के लिए सुझाव है कि बच्चों को किसी रिष्टेदार या मित्र को चिठी लिखकर उसे post करने के लिए प्रेडित कीजिए तो बच्चों ये थी आज की हमारी maths की worksheet and I hope आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी और बच्चों गर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें अपने friends के साथ भी share करें और इस channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें Thank you